रेडमी के नोट 10 प्रो और प्रो मैक्स डिवाइस के लिए काफ़ी मज़ेदार सा यहाँ पे एक रोम में लेके आ गया हूँ, जो कि आपको यहाँ पे काफ़ी पसंद आने वाला है और यहाँ पे सारे लेटेस्ट फीचर्स भी आपको देखने को मिलते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं और सारा कुछ मैं यहाँ पे आपको चेकआउट करवाने वाला हूँ कि ये रोम कैसा है और ये मेरी तरफ से रिकमेंडेड है या नहीं। वीडियो अच्छा लगेगा जरूर आप सभी को तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना दोनों को, ताकि रेगुलर अपडेट आपको इसी तरह का मिलता रहे। ज्वाइन करें मेरे टेलीग्राम चैनल को ताकि हम यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी बना सके और जब भी किसी को प्रॉब्लम हो तो एक दूसरे को मिल के जो सपोर्ट प्रोवाइड कर सके। क्योंकि कुछ टाइम पहले मेरा जो टेलीग्राम हैक हो चुका था, जिसकी वजह से सब कुछ डिलीट हो चुका है। तो ये हमारा नया चैनल एंड सपोर्ट है जहाँ पर आप ज्वाइन हो सकते हो अगर आप ऑलरेडी टेलीग्राम के यूजर्स रह चुके हैं तो। यहाँ पे आप देखोगे कि अनलॉकिंग एनिमेशन काफ़ी ज़्यादा आपको अच्छे देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पे कई सारे मैंने विजेट्स को एक्टिवेट कर रखे हैं जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और विजेट्स के सीरीज में मैंने आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग विजेट्स भी प्रोवाइड कर रखे हैं, आपने नहीं देखा तो चेकआउट करो Tech Office के प्लेलिस्ट में, जो कि ऐप अपडेट का मिलेगा, जहाँ पे मैंने इस टाइप के बहुत सारे आपको विजेट्स प्रोवाइड किए हैं जो कि आप अपने ऑफिशियल स्टॉक MIUI 13 और 14 पे अप्लाई कर सकते हो। बट हाँ, इसमें ये बाय डिफॉल्ट आपको मिलता है, जैसा चाहो वैसा आप कर लेना। और यहाँ पे मोनेट का इफेक्ट मिलता है और भाई मोनेट इफेक्ट मुझे MIUI पे इस टाइप का रियली में काफ़ी अच्छा लगता है, जबकि कुछ लोगों को पसंद नहीं आता, लेकिन यहाँ पे बाय डिफॉल्ट दिया गया है। और ये रन कर रहा है हमारे लेटेस्ट वीकली चाइना बीटा के ऊपर, जिसे मॉडिफाइड किया गया है हमारे रेडमी के नोट 10 प्रो के लिए और प्रो मैक्स के लिए। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है 14 का ये 23.4.10 डे बीटा एडिशन, जहाँ पे स्टोरेज का कलर MIUI 14 के कलर आपके वॉलपेपर से मैच करता है, जब भी आप जैसा भी वॉलपेपर आप यूज करोगे। यहाँ पे हमारे मेंटेनर का नेम भी आपको देखने को मिलेगा। डिटेल्ड एंड इन्फो में आपको एंड्रॉयड 13 लेटेस्ट 4 मंथ का सिक्योरिटी पैच और यहाँ पे आपको प्रिफ का कर्नल देखने को मिलता है। स्मूथनेस तो भाई रियली में काफ़ी मज़ेदार है। यहाँ पे चाइना वाला पूरा का पूरा फील आपको यहाँ पे मिलता है, जैसे कि चाइना में एक अलग लेवल का ही स्मूथनेस हमें नज़र आता है, वो चीज़ यहाँ पे आपको नोटिस होती है। होम पे आते हैं आपको MIUI का डायलर देखने को मिलता है, कॉन्टैक्ट यानी कॉल रिकॉर्डिंग के बल्ले बल्ले हैं यहाँ पे आपके। और यहाँ पे आप देखो कि जब भी मैं बैक करता हूँ तो यहाँ पे आइकन एनिमेशन भी अनलॉक किया गया है, जो कि देख के मुझे काफ़ी सही लगा। और बाकी जो विजेट्स वगैरह मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ इनके अंदर तो अलग एनिमेशन है ही, जहाँ पे आपको कई सारे शॉर्टकट्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं जो कि आप यूज कर सकते हो। और यहाँ से इस तरीके से आप इसमें शॉर्टकट्स में बदलाव भी ला सकते हो एरो पे क्लिक करके। तो ये सारे मैंने अरेंज कर रखे हैं जो कि आपको यहाँ पे मिलते हैं विजेट्स के अंदर, जो कि रिकमेंडेड कैटेगरी और डिस्कवर। तो सिंपली आप डिस्कवर पे आ जाओ, यहाँ पे कई सारे विजेट्स मिलेंगे, जो भी चाहिए उसे आप सिलेक्ट करो और अप्लाई कर लो। क्योंकि यहाँ से अप्लाई करने के लिए आपको Download बटन का यूज नहीं करना है, क्योंकि Download बटन यूज करोगे तो आपको भाई ये विजेट्स अप्लाई होते हुए नज़र नहीं आएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये विजेट्स है, यहाँ पे क्लिक करेंगे अप्लाई नहीं होगा। सिंपली इस पर लॉन्ग प्रेस करना है, होल्ड करना है, जहाँ पे चाहिए वहाँ पे ले जाके आप छोड़ दो और वापस होम पे आ जाओ। यहाँ पे डाउनलोड का साइन है, ये कुछ देर में ऑटोमेटिक है जो हट जाएगा, अदरवाइज इस पर क्लिक कर दो दो चार बार, वो आपका है जो रिमूव हो जाएगा। तो इस तरीके से आप विजेट्स को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और साथ साथ यहाँ पे आपको गूगल का जो मोनेट इंजन वाला सर्च बार देखने को मिलता है डिफरेंट, यहाँ पे मैंने भाई सुपर आइकन के रूप में लगा रखा है ये, जो कि कैमरा का शॉर्टकट है। और मेन कैमरा तो हमारा यहाँ पे देखने को मिलता ही है, जो कि एक दूसरे से लिंक है।
और यहाँ पे आपको डिफरेंट कैमरा देखने को मिल जाता है जो कि हमारा Leica वाला है, जिसमें कई सारे फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। और मैंने कई सारी चीज़ें यहाँ पे चेक कर रखी है और कैमरा मुझे वर्किंग देखने को मिला है, कोई भी दिक्कत मुझे नहीं आया कैमरे को यूज करते हुए, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। वापस सेटिंग के अंदर इन करते हैं तो वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन में आपको कई सारे नए और डिफरेंट से वॉलपेपर कलेक्शन आपको देखने को मिलेंगे जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। और इन सभी को अगर आप एक जगह एक्सेस करना चाहते हो ना तो सिंपली आप आ जाओ अपने थीम के ऊपर, माई अकाउंट के ऊपर और वॉलपेपर के ऊपर। यहाँ पे आपको सारे वॉलपेपर एक साथ कलेक्ट देखने को मिलेंगे, तो इनमें से जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप यूज कर लेना। और यहाँ पे काफ़ी मज़ेदार वॉलपेपर है ना, इन सभी को मैं कोशिश करूँगा एक्सपोर्ट करके अपने टेलीग्राम वॉलपेपर चैनल पे प्रोवाइड करने की, ताकि आप वहाँ से भी यूज कर पाओ अपने बाकी डिफरेंट फ़ोन के अंदर, क्योंकि इसमें ये सारे बाय डिफ़ॉल्ट आपको मिल जाते हैं और मुझे काफ़ी बेहतरीन लगे ये सारे वॉलपेपर और आई होप कि आपको भी ये पसंद आएंगे। इसके बाद वापस हम अपने सेटिंग के अंदर आते हैं तो ऑलवेज ऑन का यहाँ पे जो टाइमिंग आपको मिलता था ना टेन सेकेंड का, वो यहाँ पे रिमूव कर दिया गया है। तो आपको यहाँ पे जितना भी रखना है वो चीज़ आप यहाँ पे जो रख सकते हो। उसके बाद वही कॉमन ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। डिस्प्ले के अंदर आपको डार्क मोड मिलता है, लेकिन अभी तक चाइना का जो ऑफिशियल स्टॉक ओएस है ना उसमें ये बग देखने को मिल रहा है जब से MIUI 14 आया और अभी तक सॉल्व नहीं हुआ। यहाँ पे इंडिविजुअल ऐप में सारे ऐप शो नहीं करते, जिसकी वजह से यहाँ पे भी ये इशू आपको दिखाई देता है। एक्स्ट्रा डिम तो आपका वर्किंग है और यहाँ पे एंटी फ्लिकर अभी मुझे थोड़ा सा बगी लगा है, काम नहीं करता, क्लिक नहीं लेता। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है रिफ्रेश रेट जो कि आप यूज कर सकते हो, न्यू यूआई के साथ ऐड करा गया है। साउंड के प्रोफाइल में आपको सारी चीज़ें वर्किंग देखने को मिलती है, डॉल्बी वगैरह सारी चीज़ें, और हैप्टिक भी आप यहाँ पे कंट्रोल है जो कर सकते हो। नोटिफिकेशन के अंदर वही आपको ग्रुप नोटिफिकेशन देखने को मिल जाता है यहाँ पे, जो कि आप ऑन कर सकते हो। बाकी यहाँ पे वही स्टेटस बार में बाकी नॉर्मल से कस्टमाइजेशन देखने को मिलते हैं जो कि आपने पहले भी यूज कर रखा है। और यहाँ पे जो लॉन्चर है ये एडवांस वाला यूज किया गया है, जो कि मैं अक्सर आपको बताता हूँ ना, वो सारे फीचर्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, जैसे कि नेविगेशन बार, जेस्चर्स वगैरह, एनिमेशन कंट्रोल करना, यहाँ पे न्यू एनिमेशन अनलॉक कर लेना, रो एंड कॉलम ऐड करना, साथ ही साथ ओल्ड विजेट चाहिए तो वो आप यहाँ पे एक्टिवेट कर सकते हो, फोल्डर के अंदर अलग इफेक्ट्स वगैरह ऐड कर सकते हो, आइकन के अंदर आपको कलर चेंज करने के ऑप्शन मिल जाते हैं, और यहाँ पे आप आईफोन वाले लुक में भी इनेबल कर सकते हो और रीस्टार्ट लॉन्चर भी है जो कर सकते हो, जो कि हमारा प्रॉपर है जो यहाँ पे काम करता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और टोटल रैम, फ्री रैम सारी चीज़ आपको जो नज़र आ जाती है। बैक की ओर आने के बाद आपको यहाँ पे मिलता है वही सिक्योरिटी का फीचर्स जो कि आप यूज कर पाओगे, और साथ साथ यहाँ पे फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपका वर्किंग रहेगा। बैटरी के अंदर नया ई वाई देखने को मिलता है जो कि हमारा क्लिकेबल रहता है, जो कि सही है। और यहाँ पे ये जो मी प्रोटेक्ट है ना, ये पहले से थोड़ा और ज़्यादा एडवांस हो चुका है, थोड़ा बेटर हो चुका है और ये काफ़ी अच्छे तरीके से काम भी करता है। इसे अगर आप ऑन कर देते हो ना तो भाई यहाँ पे कई सारे परमिशन आपको देने पड़ते हैं जब भी आप कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन वगैरह है जो यहाँ पे इंस्टॉल करने की कोशिश करते हो तो। और ये चीज़ मैंने यहाँ पे पर्सनली नोटिस करी है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको कोई एक चीज़ है जो इंस्टॉल करके दिखाता हूँ, जैसे कि ये अभी तक मैंने इंस्टॉल नहीं करा है, तो इस तरीके से ये चेकिंग करता है, जो कि पूरा चेकिंग करने का प्रोसेस चेंज हो चुका है। उसके बाद कुछ इस तरीके से ये चीज़ें नज़र आती है, जहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन है और यहाँ पे मैंने इसे ऑफ भी कर रखा था। अगर आप इस तरीके से इन्हें ऑन कर लेते हो ना तो भाई ये और तरीके से जो डिटेक्ट करता है और प्रोटेक्ट करता है आपके फ़ोन को जब भी आप कोई भी एप्लीकेशन वगैरह इंस्टॉल करोगे तो। तो अभी फिलहाल ये नॉर्मली परमिशन मैंने दे रखा है तो इंस्टॉल हो गया। अदरवाइज कई सारे आपको परमिशन देने पड़ते हैं, फिंगरप्रिंट से वेरीफाई करना पड़ता है कि ये आप ही का फ़ोन है या नहीं। तो इस तरीके से यहाँ पे कई सारी चीज़ें हैं जो इंप्रूव हुई है, जो कि देख के काफ़ी अच्छा लगा। और यहाँ पे देखो ये रिस्क डिटेक्ट कर लिया ना, अब यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको वार्निंग देखने को मिल जाएगा। बाकी डिटेल्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे क्या क्या परमिशन ले रहा है जिसकी वजह से इसे रिस्क माना जा रहा है, वो सारे डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। इस पर क्लिक करते ही आपको गेट ऐप मिल जाएगा और वहाँ से डाउनलोड करवाएगा कि भाई आप ऑफिशियल ओरिजिनल एप्लीकेशन डाउनलोड करो, कहीं से थर्ड पार्टी मत इंस्टॉल करो। कुछ इस तरीके से ये चीज़ें यहाँ पे जो भाई प्रोटेक्ट करती है। और यहाँ पे अगर मैं सेटिंग के अंदर आके कुछ चीज़ों का अगर मैं ऑफ कर देता हूँ ताकि ये डिटेक्ट ना करे ढंग से, जैसे कि आप देखो यहाँ पे अलाउ वन है, तो इस पर अगर मैं क्लिक करूँगा ना और अलाउ करूँगा तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट से आपका परमिशन लेगा कि हाँ भाई आप एक्चुअली में फ़ोन के यूजर्स हो या नहीं। तो ऐसे में काफ़ी सिक्योर होता है। फॉर एग्जांपल कोई आपका फ़ोन ले लिया, उसमें कुछ गलत काम कर रहा है, कुछ गलत चीज़ डाल के हैक करने की कोशिश कर रहा है आपके फ़ोन को ताकि आपको पता ना चले, तो वैसे में यहाँ पे ये प्रोटेक्शन के लिए फिंगरप्रिंट पूछ लेगा। अब जिसका फ़ोन है भाई फिंगरप्रिंट उसी का अप्लाई होगा ना, क्योंकि पासवर्ड किसी को बताया जा सकता है बट फिंगरप्रिंट तो दिया नहीं जा सकता। तो वैसे में ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा, जैसे कि एप्पल डिवाइसेज में होता है ना सेम उसी तरीके से। और ये भाई मुझे लगता है कहीं ना कहीं मैक्सिमम एंड्रॉयड के अंदर होनी चाहिए। और भाई ये सिर्फ चाइना में है, इंडिया यूजर्स ग्लोबल यूजर्स को भी ये मिलना चाहिए, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स है आज के टाइम पे, जबकि भाई सारी चीज़ें डिजिटल हो चुकी है और हैकिंग आजकल कुछ ज़्यादा ही बढ़ चुकी है। तो ये मुझे काफ़ी बेहतरीन फीचर्स लगा, बट अफसोस की बात है कि ये अभी तक ग्लोबल और इंडिया में नहीं है, सिर्फ चाइना में ही है। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जो कि एडिशनल सेटिंग, और जैसा कि आपको पता है ये चाइना का मॉडिफाइड वर्जन है, लेकिन यहाँ पे मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। तो आप जो भी लैंग्वेज में यूज करना चाहते हो इस रोम को आप यूज कर सकते हो। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे सही लगी। बाकी यहाँ पे आपको वही फ्लोटिंग विंडो के फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, मेमोरी एक्सटेंशन वगैरह देखने को मिल जाते हैं, और बाकी वही सारे कॉमन ऑप्शंस वगैरह और स्क्रीन ऑन टाइमिंग जो कि हमारा अच्छे से यहाँ पे काम करता है। और विजेट्स अप्लाई करने के बाद इसका तो लुक भाई और लाजवाब हो जाता है, जो कि मुझे पसंद आया। और इधर भी आप विजेट्स वगैरह ऐड कर सकते हो। अब बात आती है परफॉर्मेंस की कि क्या परफॉर्मेंस कैसा है इसका, बेटर है या नहीं। ठीक है, तो स्टार्टअप करते हैं, स्टार्टअप सेटअप से ही, जबकि फर्स्ट टाइम जब आप ऐप्स इंस्टॉल करोगे कुछ इस तरीके से परमिशन लेता है फाइल मैनेजर का, और ये मैंने आपको दिखाई ही दिया है वायरस डिडक्शन वगैरह और बाकी दस चीज़ें वगैरह। उसके बाद चार्जिंग जो कि 32 में 43 जाता है, अनटू काफ़ी बेहतरीन आता है, लेकिन हाँ आपका फ़ोन अगर वार्म होता है, गर्म जगहों पे कर रहे हो, नॉर्मली चेक कर रहे हो ना, तो वहाँ पे आपका अनटू स्कोर काफ़ी ज़्यादा डाउन आएगा और फ़ोन गर्म होगा, क्योंकि भाई एक्चुअली में आज के टाइम पे हर एक फ़ोन गर्म हो रहे हैं, रखे रखे कई सारे फ़ोन गर्म हो जा रहे हैं। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि रोम के अंदर इशू है, मौसम में अभी फिलहाल ऐसा चल रहा है, तो भाई ये चीज़ें देखने को मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे गीक बेंच काफ़ी टॉप नॉच जाता है, लेकिन रोम डालते ही चेक करोगे तो ये वीक रहेगा, थोड़ा टाइम दो सेटल होने का, उसके बाद इसमें इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। हंड्रेड पे डालने के बाद नॉर्मली सीपीयू टोटल उतना अच्छा नहीं आया, काफ़ी टोटल किया, इसलिए मैंने टेन मिनट तक ही रन किया। उसके बाद गेम टर्बो में ऐड किया और परफॉर्मेंस मोड को जैसे ही ऑन किया ना, यहाँ पे आप देख सकते हो इंप्रूवमेंट कितना ज़्यादा है, जो कि मैक्स एक लाख पंचानवे हज़ार और मिनिमम एक लाख बहत्तर हज़ार गया, जो कि मुझे काफ़ी सही लगा है।
उसके बाद बैटरी ड्रॉप जो कि 47 के बाद मॉर्निंग में आता है, ये 47 का 47 ही, जहाँ पे आपको 0% का बैटरी ड्रॉप देखने को मिलता है और ये चीज़ भी मुझे काफ़ी सही लगी है। अनदर मैंने फिर से चेक किया तो सेम वही बेटर रिजल्ट देखने को मिला है। और यहाँ पे आपको गेमिंग के अंदर 90 एफपीएस भी अनलॉक मिल जाता है, यानी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आज के टाइम पे हर लोग यूज करते हैं, तो ये चीज़ आपको मिलता है, ये एडवांटेज भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और ये एक छोटी सी कमी है जिसे आप इग्नोर कर सकते हो। और साथ साथ यहाँ पे अगर बात करें फोटो स्टोरेज की ना, कि फोटो स्टोरेज यहाँ पे गूगल का अनलिमिटेड है या नहीं, तो चलिए मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि भाई फोटो स्टोरेज को अनलिमिटेड नहीं रखा गया है और यहाँ पे नया यूआई देखने को मिलता है अपडेट हो जाने के बाद, जो कि देखने में ये भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये एक छोटी सी मिसिंग चीज़ मैं कहूँगा, बग नहीं है, बस फीचर्स को ऐड नहीं करा गया, लेकिन होता तो और मज़ेदार होता। और एक बग जो कि शायद आपको फ़र्क डालेगा आपके फ़ोन को यूज करने के टाइम पे, वो है हमारे सेफ्टी नेट का पास होना, क्योंकि ये चाइना रोम पे बेस्ड है। तो यहाँ पे आपको प्ले स्टोर बाय डिफ़ॉल्ट नहीं मिलता, आपको इसका ए पी के डालना होगा या गेट ऐप से डाउनलोड करना होगा, उसके बाद आप साइन इन करके यूज कर पाओगे, जिसकी वजह से यहाँ पे आपका डिवाइस है जो सर्टिफाइड नहीं रहता। तो अगर आप बैंकिंग ऐप यूज करना चाहते हो तो अपने फ़ोन को ROOT करके इसे फिक्स करना पड़ेगा, अदरवाइज ये रोम मेरे तरफ से रिकमेंडेड है, क्योंकि स्मूथ काफ़ी अच्छा है, फीचर्स काफ़ी कमाल के मिलते हैं, हर एक चीज़ ज़रूरत की चीज़ें यहाँ पे डाली गई है, सिवाय दो कमियाँ की, जो कि एक है जो डार्क मोड और दूसरा प्ले स्टोर। और फोटो स्टोर तो भाई मैं कमी में नहीं डालने वाला, क्योंकि वो एक मोड है जो कि ऐड नहीं किया गया, मैं भी नेक्स्ट टाइम हो जाएगा। और इंस्टॉलेशन गाइड वही same, wipe flash format and reboot. और आप मुझे कमेंट करके बताओ कि क्या आप इस रोम को डालना चाहते हो या नहीं, क्योंकि रिसेंटली मैंने 3 रोम आपको प्रोवाइड किए हैं, दोनों रोम काफ़ी परफेक्ट थे और ये भी परफेक्ट है, बट इसमें दो कमियाँ हैं जो कि आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, उसके बाद आप डिसाइड कर पाओगे डालना है या फिर जाने देना है, ठीक है। Thanks for watching, bye. और अपना ओपिनियन जरूर शेयर करना, और भाई सब्सक्राइब नहीं किया तो करो यार, लाइक करो यार, शेयर करो, क्योंकि आजकल व्यूज कम आ रहे हैं, मुझे मज़ा नहीं आ रहा है वीडियो देने में। आप लोग डिमांड करते हो लेकिन देखते नहीं हो, ऐसे कैसे काम चलेगा भाई, कर दिया करो, ठीक है, बाय।